नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा आपने पीछे वीडियो में देखा कि जब हम हमारे Gas Geyser को डायरेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको सिर्फ रिले की आवाज़ सुनाई दे रही है, लाइटर इसके नहीं चल रहे। तो दोस्तों, क्या वो कारण हो सकते हैं जिससे कि हमारे लाइटर नहीं चल पा रही? दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हमारे इस गीज़र में रिले काम कर रही है लेकिन लाइटर नहीं चल रही। अब हम उन संभावनाओं को देखेंगे जहां से हम इनकी फॉल्ट फाइंडिंग कर सकें, इसलिए वीडियो में बने रहिएगा।
Yogesh Technical को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूज़फुल वीडियो देखने के लिए।
इसके लिए सबसे पहले हम हमारे स्टोन्स के गैप को देखेंगे जो हमारे उस पत्ती और हमारे स्टोन की पिन के मध्य होता है। अगर गैप ज़्यादा है, जैसा कि आप दिखाई आपको दे रहा होगा कि गैप कुछ ज़्यादा लग रहा है, तो सबसे पहले हम उस गैप को कम करेंगे। लेकिन इस अवस्था को आपको पहचानने के लिए आपको इसके साउंड पर ध्यान देना होगा। अगर गैप ज़्यादा होगा तो भी साउंड आपका आएगा, लेकिन इस केस के अंदर साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा। हमने दोबारा से चेक किया लेकिन परिस्थिति सिचुएशन वही है जैसा कि पहले था। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी ब्लैक वायर है जो अंदर से खोखली होती है, इन दोनों वायरों को काट कर आगे से हम दोबारा से स्टोन में लगाएंगे, क्योंकि दोस्तों इन वायर के अंदर एक स्टील की तारें होती हैं जो कई बार ख़राब हो जाती हैं। तो हमें अब क्या करना है, इनको आगे से थोड़ा-थोड़ा काट लेना है और उसके बाद दोबारा से स्टोन पर लगा देना है। लेकिन आपको ऐसा करते हुए ध्यान रखना है कि कहीं आपकी उंगली में पंचर ना हो जाए। काफ़ी नुकीली साइड होती है जहां हम इन वायर को लगाएंगे, इसलिए आपको काफ़ी ध्यान से लगाना है। और आपसे गुजारिश है कि आप Gas Geyser का ये कार्य करते हुए जो गैस वाला पोर्शन है उसे डिस्टर्ब ना करें, जिसमें बर्नर और हमारा गैस वाला वाल्व और वो सभी पाइपें आ जाती हैं जो गैस की सप्लाई को आगे बर्नर तक लेके जाती हैं। अब हमने वायर को काट कर दोबारा से लगा दिया। अब हम दोबारा से चेक करेंगे, लेकिन चेक करने के उपरांत वही परिस्थितियां हैं। तो हमने दो चीज़ें कर ली हैं लेकिन हमारा रिजल्ट शून्य है। तो अब हम आगे का प्रोसेस करेंगे जो सिर्फ एक ही और लास्ट प्रोसेस है।
तो हमने अभी तक वो सारे तरीके यानी कि दो तरीके आजमा चुके हैं जिससे कि लाइटर को चल जाना चाहिए था अगर उनसे संबंधित फॉल्ट होता, लेकिन लाइटर हमारे उसी सिचुएशन में है, बिल्कुल भी स्पार्क नहीं आ रहा। तो अब हम इस सर्किट बॉक्स को निकाल लेंगे क्योंकि सीधा सा यह फॉल्ट सर्किट बॉक्स से ही संबंधित है, यानी कि हमारे सर्किट बॉक्स के अंदर फॉल्ट आ चुका है कि वो इग्निशन की सप्लाई बाहर नहीं दे रहा। इस परिस्थिति में हम इसे रिपेयर नहीं करेंगे, हमें इग्निशन जो हमारा बॉक्स है सर्किट का उसे ही बदलना पड़ेगा। इसके लिए आपको इसके सारे कनेक्शन आराम से खोलने हैं ताकि आपको याद रहे। इसके लिए आपको दो नट नीचे की तरफ से खोलने थे, जैसे मैंने पिछली क्लिप में दिखाया। आप देख सकते हैं सिर्फ दो स्क्रू के द्वारा ही ये इग्निशन बॉक्स लगा होता है और सभी जैक को खोलते हुए आपको ध्यान रखना है कि कोई वायर जैक से बाहर ना निकल जाए और फिर को हमें बाहर ही इस पत्ती पर नए इग्निशन बॉक्स को लगा लेना है। मैं आपको हर बार कहता हूं कि एक छोटा सा वीडियो या फिर फ़ोटो खींच लीजिए ताकि आपको बाद में कोई परेशानी ना आए, क्योंकि कई बार हम वायर भूल जाते हैं, लेकिन आपको इसमें ऐसा कोई समस्या नहीं आएगी। सबसे पहले आपको अर्थिंग की वायर को लगाना है जो बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले के जैक को लगाएं जो कि लगभग ब्लैक रंग का होता है, और एक जैक होता है हमारा सर्किट बॉक्स का फीमेल जैक जो हमारे सेंसर वाले मेल जैक से अटैच हो जाएगा, यानी कि उसमें लग जाएगा, इसलिए इसमें कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। उसके बाद जो थिम्बल होगी दो, उसे हमें गर्म पानी वाली पाइप पर जो हमारा थर्मोकट लगा हुआ है जो कि ज़्यादा गर्म पानी आने पर वो हमारे सिस्टम को बंद कर देता है, उसकी वायर हमें उस पर लगा देनी है जो कि थिम्बल के रूप में होती है। दो वायर हमें बैटरी बॉक्स पर लगानी है जो प्लस और माइनस होती है। आप देखते रहें और समझते रहें। तो दोस्तों अब हम हमारा जो गर्म पानी वाली पाइप पर हमारा थर्मो स्विच है उसकी थिम्बल लगाएंगे। आप इस पर कौन सी भी तार कहीं भी लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कभी भी थर्मो स्विच को डायरेक्ट मत कीजिए, क्योंकि ये हमारे Gas Geyser का एक महत्वपूर्ण सेफ्टी फीचर है जो हमारे Gas Geyser को जब पानी का तापमान काफ़ी ज़्यादा हो जाता है तो होने वाली दुर्घटनाओं से हमारे Gas Geyser को पहले ही बंद कर देता है, इसलिए इस पर आपको विशेष ध्यान रखना है। बैटरी बॉक्स की वायर को लगाते हुए आपको प्लस माइनस का ध्यान रखना है। आपको प्लस पर प्लस वाली ही वायर लगानी है जो हमारे इस Gas Geyser में पीले रंग की है और माइनस की ब्लैक रंग की है। आपको ये तारें बदलनी नहीं है, नहीं तो Gas Geyser नहीं चलेगा। अब हम हमारी जो ब्लैक वायर है, तीन वायर जो हमारे सेंसर की है और दो स्टोन की है, उन्हें लगाएंगे। सबसे पहले हम एस वाली वायर को सेंसर वाली पिन पर लगाएंगे जो कि कुछ लंबी होती है लाइटर के स्टोन से। उसके बाद एच वी वन की वायर को हम पहले वाले लाइटर के स्टोन पर लगाएंगे और उसके बाद एच वी टू की वायर को हम हमारे दूसरे स्टोन पर लगाएंगे।
इसमें आपको ध्यान से ये सभी कनेक्शन करने हैं, इसलिए मैं आपको हर बार बताता हूँ कि आप हमेशा कोई वीडियो या फ़ोटो पहले खींच लीजिए अपने Gas Geyser के कनेक्शन को खोलते हुए। अब हम इसे उल्टा करके चेक किए हैं, क्योंकि दोस्तों हम बगैर पानी के अगर गीज़र को चेक करना है तो आपको उसे उल्टा करना होगा ताकि जो मैग्नेट है वो सेंसर के पीछे पहुंच जाए। आप देख सकते हैं कि लाइटर के स्टोन जलना शुरू हो चुके हैं, यानी कि हमारे सर्किट बॉक्स में फॉल्ट था जिसे हमें बदलने के बाद हमने उस फॉल्ट को दूर कर दिया है। आप ध्यान से देख सकते हैं कि आपको लाइटर का स्पार्क नज़र आएगा। तो दोस्तों हमने वो सभी कार्य किए जो एक लाइटर स्टोन से संबंधित थे, यानी कि स्पार्क नहीं हो रहा था। इसमें विशेष तौर से हम Gas Geyser को डायरेक्ट चेक करने के बाद सिर्फ रिले का साउंड आ रहा था, जो कि हमने सर्किट बॉक्स को बदलने के बाद उसे ठीक कर दिया है। और इसे हम उल्टा और सीधा करके हम ज़मीन पर चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऊपर दीवार पर लगाने की ज़रूरत नहीं है और नहीं पानी की सप्लाई देने की ज़रूरत है, सिर्फ साउंड से ही आप इसे चेक कर सकते हैं। मैं आपको लाइटर का स्पार्क नज़दीक से दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, जिसे आप देख पाएंगे। तो दोस्तों फॉल्ट फाइंडिंग काफ़ी आसान है, सिर्फ आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है और हर उस कंपोनेंट का ख्याल रखना है जो हम खोल रहे हैं या फिर जिसको हमने डिस्टर्ब किया है। वीडियो को Like और Share अवश्य कीजिएगा, चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। मैं आपको आगे भी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।